कोई भी चीज तब तक अच्छी लगती है जब वो हद में रहकर होती है क्योंकि हद से ज्यादा होने पर बरबादी लाती है और ये बात चालबास चीन को याद दलाना जरूरी हो गया है जिसने समंदर को अपनी जागीर माल लिया है जो वेस्तारवाद इमीती में अंधा हो गया है और अपनी जासूसी मशीन के जरिये दूसरे देशों के अंदर जाकना शुरू कर दिया है नमस्कार मैं हुविवेट श्रवास्तव आप देख रहे हैं समंदर में ऑपरेशन भस मकसूर क्योंकि चीन ने हिंद महासागर में स्पाई मशीन लगा दी जिसने दो देशों के बीच के सारे नियम ताक पर रख दी है भारत की ताकत से डरा चीन हिंद महासागर में जासूसी मशीन उल्टी पढ़ेगी जिन पिंग की चाल नीला समंदर हो जाएगा लाल ड्रेगन का सीक्रेट हत्यार शुरू हुआ गोरिल्ला वार बंगाल की खाली में उठेगा तूफान निशाने पर चीन का युआन महा विनाश का काउंट डाउन जासूसी का सिक्स राउंड भारत का पदलापुर समंदर में आपरेशन फसमासू जैसे ही घड़ी का काटा दो बहर ढाई पे आए बपीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए और ये हैं इनकी बहू पूरे दिन ओफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरिट शो फ्री टाइम पे आउन इनकी तरह आप भी देगे अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव आप अपने स्मार्ट टीवी पर एबीपी लिउज आपको रखे आगे